आदमपूर में उप्चुनाव का दंगल सच चुका है अब बारी है इस दंगल में उतरने वाले पहलवानों की दावेदारों की 3 नवंबर को होने वाले उप्चुनाव में अपनी ताल ठोकने के लिए कॉंग्रेस आमादमी पार्टी बीज़पी और इनेलों से कई दावेदार टिकेट के लिए जोर अजमाईश में जुट गए है और ये सभी रुख कर रहे हैं दिल्ली का क्योंकि हाई कमान तो वही बैठता है ना आदमपूर उप्चुनाव में टिकेट के लिए दावेदारों की दिल्ली की तरफ दौड शुरू हो चुकी है भाजपा जचपा की तरफ से प्रत्याशी लगभगत तय है मगर कॉंग्रेस और आपके प्रत्याशी के लिए उमीदवारों का चयन अभी बाकी है सभी पार्टियों के दिगज नेता दिल्ली पहुंच कर अपनी ताकत हाई कमान को दिखा रहे है मगर हम आपको बताएंगे उप्चुनाव के इस दंगल में किसमें कितना है तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं विपक्षी दल कॉंग्रेस के दावेदारों की प्रदीप बेनिवाल आईए सबसे पहले जानते हैं क्या है इनका मजबूत पक्ष प्रदीप बेनिवाल की इमेज स्थानिय नेता के तौर पर काफी बेहतर है ये बिश्णोई समास से तालुक रखते हैं जो कुल्दीप बिश्णोई को चनौती देने में काफी है और साथ ही साथ ये बिश्णोई सभा के अध्यक्ष भी है प्रदीप बेनिवाल का मजबूत पक्ष तो हमने आपको बता दिया अब इनका जरा कमजोर पक्ष भी जान ली थी प्रदीप बेनिवाल को विधानसवा चुनाव का अनुभव सिलाल नहीं है चलिए बात करते हैं कॉंग्रेस के दूसरे दावेदार की जिसका नाम है जैप्रकाश जैप्रकाश भजन लाल परिवार को टकर देने वाले सबसे मजबूत प्रत्याशी के तौर पर जाने जाते हैं इन्होंने 2009 में कुंदीप विश्नोई के खिलाफ चुनाव भी लड़ा था और कुंदीप विश्नोई से महज 5891 वोट से हारे थे यानि की जीत और हार का अंतर काफी कम रहा था चलिए अब इनका कमजोर पक्ष भी आपको बताते हैं दरसल जैप्रकाश पर बहरी प्रत्याशी होने का ठपा लगा हुआ अब बात करते हैं कॉंग्रेस के अगले मजबूत दावेदार की जो है संपत सिंग संपत सिंग को आदमपूर में चुनाव लड़ने का अनुभव है जो इनका सबसे ज्यादा स्ट्रॉंग पॉइंट है इतना ही नहीं इन्हें लोगसभा चुनाव लड़ने का भी अनुभव है और जाट समाज से होने का फायदा भी जो उनकी उमीदवारिक और दावेदारी को मजबूत करता है ये तो हो गई मजबूत पक्ष की बात अब आपको संपत सिंग के कमजोर पक्ष की भी बात बताते हैं संपत सिंग पर बाहरी प्रत्याशी होने का ठपा लगा हुआ है और इनकी छवी दलपद्लू नेता के तौर पर है ये तो हो गई कॉंग्रेस के दावेदारों की बात अब ज़रा आमाद्वी पार्टी के दावेदारों पर भी एक नज़र डाते हैं और जानते हैं क्या है इनका मजबूत स्टेक्टर और क्या है इनकी कमजोरी सबसे पहला नाम सतेंद्र सिंग सतेंद्र सिंग के सबसे बड़ी मजबूती ये है कि वे आदमपूर से तालुक रखते हैं और स्थानिया नेता होने का भी इन्हें फायदा मिल सकता है बता दें कि सतेंद सिंग पहले भी आदमपूर से चुनाब लड़ चुके हैं और पांच साल से एक शेतर में लगातार सक्रिय है अब जानते हैं इनका कमजोर बक्षिन बार बार पार्टी बदलना इनकी छवी को कमजोर बनाता है आपका अगला बड़ा दावेदार घुपेंद सिंग बेनिवाल हो सकते हैं घुपेंद सिंग भी आदमपूर से स्थानिय नेता है और इसका फायदा इन्हें उप्चुनाव में मिल सकता है और सबसे महतपूल बात तो ये है कि भुपेंद सिंग का लोगों से सीधा संबाद है और ये विश्णोई समाज से तालुक रखते हैं लेकिन इसका कमजोर पक्ष ये है कि इनके पास अभी तक चुनाव लड़ने का अनुभव नहीं है आप और कॉंग्रेस के संभावित दावेदारों के बाद अब बात उस नाम की करेंगे जिसके जीत के संभावनाई सबसे प्रवल बताए जा रही है लेकिन अभी तक फिलाल ये फाइनल नहीं हुआ है कि ये विजेपी की तरफ से उमीदवार होंगे या फिर नहीं जी हां हम बात करें हैं विजेपी नेता कुलदीब बिश्नोई के बेटे भव्य बिश्नोई की अगर भव्य बिश्नोई को विजेपी से टिकेट मिलती है तो इनकी सबसे बड़ी मजबूती ये होगी कि इनकी युवा प्रत्याशी के तोर पर छवी काफी बड़िया है और ये भजन लाल के परिवार के सदस्य है और सत्ता बक्ष भी इनके साथ है लेकिन बात अगर भव्य बिश्नोई की कमजोरी की करें तो जनता के साथ इनका संपर्क इतना नहीं है वैसे राजनेता का जनता के साथ स्थीधा संपर्क होना ही उसकी असली पहचान होता है मगर कुल्दी बिश्नोई के नाम पर भव्य बिश्नोई को बिज़िपी से टिकिट मिलने की संभावनाए काफी ज्यादा है आदमपूर उप्चुनाव को लेकर हमने आपको बिज़िपी कॉंग्रेस और आपके संभावित दावेदारों से रूबरू करा दिया लेकिन हर्यान की राजनीती में एक और पार्टी है जो महत्तपून है अलांकि विधान सभा में उस पार्टी का महज एक विधायक है जी हाँ हम बात कर रहे हैं इनैलो की इनैलो भी आदमपूर उप्चुनाव के दंगल में उतर रही है मगर अभी तक टिकिट के दावेदारों को लेकर असमंजस की स्थिती बनी हुई है इस खबर को लेकर आपके क्या राय है आपको क्या लगता है विधियो पी, कॉंग्रेस, आमादिप पार्टी और इनैलो से किसे टिकिट मिलेगा कमेंट पॉक्स में ज़रूर बताएं हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद